Welcome back to your own channel Chart Commando friends. चलिए देखते हैं कल Nifty, Bank Nifty, Finnifty में किस तरीके का मौके मौके मिल सकते हैं, कौन सा होगा वो स्टॉक, वो हम Stock Commando चैनल पे देखेंगे। इस वीडियो में हम सिर्फ इंडाइसिस का एनालिसिस करेंगे, एज वेल एज आपका पूरा, अगर हमें बैन पूरा ट्रेड का प्लान मिलता है तो Nifty, Bank Nifty, Finnifty के ट्रेड का सेटअप देखेंगे और ग्लोबल इंडाइसेस और लोकल न्यूज़ क्यूज ये सारी चीज़ें देखेंगे। और स्पेशल न्यूज़ फॉर टुमारो के लिए जो वीडियो डाला है Stock Commando चैनल पे, वो जाके भी देख सकते हो, ताकि आपको कल की पूरी तैयारी करने में आपको पूरा सपोर्ट मिले और सारे इंडाइसेस के exact levels, order setup, global, global gold, NG, INR, USD INR में क्या दिक्कत हो रहा है, क्या सेटअप बन रहा है, बीटीसी, इथेरियम, सब कुछ हम देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे Nifty 50 में अगर देखने की कोशिश करेंगे तो बड़े टाइम फ्रेम में पहले देखेंगे। आवरली टाइम फ्रेम में यहाँ पे Nifty ने जो यहाँ पे रेजिस्टेंस था, जिस रेजिस्टेंस से ये आ, गिरा था, दोबारा फिर उस रेजिस्टेंस पे आया, कंसोलिडेट किया और वो रेजिस्टेंस एक ही कैंडल में इसने ब्रेक कर दिया है। अब ऊपर के लिए जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा आवरली टाइम फ्रेम में तो वो 19,726 का रहेगा। इसके ऊपर ले सकते हैं रिस्क 26। तो इसके ऊपर क्यों रिस्क ले सकते हैं, तो ये यहाँ पे 61.8 का रेश लेवल है और जैसे ये लेवल ब्रेक हो जाती है तो फिर हम यहाँ पे बुलिश हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे भी हो सकते हैं, लेकिन छोटे टाइम फ्रेम में जाके आपको ट्रेड प्लान करना पड़ेगा। Nifty में देखेंगे यहाँ पे आ, कल मैं वीडियो नहीं डाल पाया था और आ, शायद कल भी मैं वीडियो नहीं डाल पाऊँगा, कल यानी टुमारो, तो आप उस हिसाब से थोड़ा सा एडजस्ट करिए। एनालिसिस का वीडियो नहीं आ सकता है कल, तो यहाँ पे कुछ पर्सनल कारण की वजह से 1 2 और ये जो 3 चल रहा था इसमें 1 2 3 4 और ये 5, तो ये पूरा का पूरा ये थर्ड कंप्लीट हुआ और ये ए बी सी, ये इरेगुलर बी और ये फिर सी कंप्लीट हुआ है 1 2 3 4 5, राइट, ये सी कंप्लीट हुआ, सी फोर को, और ये इस तरीके से एक ज़बरदस्त ट्रेड सेटअप मिला। एडवांस बॉम्ब जिन्होंने भी किया है उनको पता है एग्जैक्टली हर रोज़ हमें दो सेटअप मिल रहे हैं। आज भी बहुत ज़बरदस्त सेटअप यहाँ पे मिले, राइट। मैं थोड़ा option buying प्रमोट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आ, मैं स्टॉक के रिगार्डिंग ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोशन करूँ कि आप भी धीरे धीरे इक्विटी में शिफ्ट हो जाइए, वहाँ से आप ऑप्शन ट्रेडिंग कर सकते हो, लेकिन 20% ऑप्शन 80% इक्विटी ऐसा करिए। तो यहाँ पे आपको क्लियरली ये ब्रेकडाउन और रिटेस्ट, तो यहाँ पे <laughs> एक सेटअप ज़बरदस्त मिला है, राइट, एडवांस बॉम्ब वालों को। और यहाँ पे भी ये देखिए ब्रेक और retest, taxi break taxi retest और ये फिर बूम, तो ये दो ट्रेड ज़बरदस्त आज मिले, उसके लिए कॉन्ग्रेचुलेशंस। और यहाँ पे।
आ, हम अभी कल के लिए क्या कर सकते हैं, जो हुआ सो हुआ, अभी इसका तो ज़रूरत नहीं है। ये ये टिफिन कहाँ से निकाला था अगर आपको पता है तो ये हमने जो आ, ये देखिए, ये जो ये टिफिन यहाँ से, ये जो थ्री का टिफिन हमने निकाला था और एग्जैक्ट उसमें ये आ, यहाँ पे सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ गया। अभी इसका ज़रूरत नहीं है, वो मैंने कर दिया डिलीट, इसको कंट्रोल जेड करके मैंने यहाँ पे वहीं पे रख दिया। अब ये जो लेवल है इसका मैंने टिफिन निकाला है, राइट। ये हमारा टारगेट भी अचीव हो चुका है अभी जो हमारा एग्जैक्ट होता था। अब ये फिफ्थ का ये टिफिन है 19,602 से लेकर 19,581, ये 15-20 पॉइंट की रेंज है। ये अभी हमें कल सपोर्ट का काम करेगी। अगर इसको सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर की तरफ निकलता है तो इसके हाई के ऊपर करेंगे बाय, छोटा सा सा प्यारा सा स्टॉप लॉस 19, पहला टारगेट रहेगा 19,640, 19,680 और 19,700। लेकिन मुझे ये पॉसिबिलिटी कम लग रही है, मार्केट नीचे गिर सकता है क्योंकि ये सारे one two three four five सब सब कुछ कंप्लीट हुआ है यहाँ पे। हम बेरिश कब होंगे, जब 19,581 नीचे की तरफ ब्रेक कर देता है, फिर रिटेस्ट करता है और बेरिश फिर कैंडल बनाता है, उसके नीचे करेंगे सेल, छोटा सा ना सा प्यारा सा स्टॉप लॉस। पहला टारगेट जो रहेगा 19,560, 19,530, 19,490। तो ये सारे टारगेट के लिए हम यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हैं, तो उस हिसाब से प्लान करिए। लेकिन नेक्स्ट जो सपोर्ट जो आप बचा डब्बा है ये, तो 19,479, 79 कौन है मग, तो यहाँ तक ये आ सकता है और ये इसके नीचे कर सकते हैं सेल, और यहाँ से फिर बड़ा सेलिंग प्रेशर आ सकता है मार्केट पे, जो कि हमें 19,368 तक लेके जा सकता है। इस हिसाब से आपको प्लान करना है। Bank Nifty का अगर प्लान करने का आप अगर, अगर सोच रहे हो तो Bank Nifty में और चार्ट में देखेंगे तो ये ये बुलिश टाइप का स्ट्रक्चर बना रहा है, लेकिन देखना पड़ेगा ये ब्रेकआउट होने तक 44,638 के ऊपर ही हम सोचेंगे जो भी करना है। और हमने जैसे ऑलरेडी डिस्कस किया था, इसके बाद 44,958 से लेकर 45,365 ये टारगेट के लिए कर सकते हो। ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस रहेगा 45,000 45,365, ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस रहेगा। मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस लेके दोबारा भी गिर सकता है, लेकिन ये ये यहाँ पे हेड एंड शोल्डर ऐसा बना रहा है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ हुआ, फिर दोबारा हेड एंड शोल्डर ऐसा दिख रहा है यहाँ पे, तो inverse inverted head and shoulder. तो ये अगर ब्रेक होता है तो इतना टारगेट ऊपर की तरफ यानी 45,365 तक आ सकता है। इसको और बारीकी से देखने के लिए छोटे टाइम फ्रेम में जाएंगे, इंट्राडे करना है अगर आपको तो यहाँ पे आ, Bank Nifty में क्लियरली यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि ये हमारा नया बचा बड़ा डब्बा है, ये इसके ऊपर क्लोज होना चाहिए। कैंडल क्लोज नहीं हुई है। 44,500 के ऊपर अगर कैंडल क्लोज हो जाती है तो वहाँ पे हम देख सकते हैं कि किस तरीके से पैन आउट हो सकता है। और एक अगर आपको छोटा अब बच्चा बड़ा डब्बा चाहिए तो ये लास्ट स्विंग लो से लेकर स्विंग हाई तक हम डब्बा निकालेंगे तो ये छोटा सा डब्बा आ रहा है टिफिन, ये सपोर्ट लेवल रहेगा। तो यहाँ पे फोर्टी forty four thousand five hundred fifty से लेकर forty four thousand four hundred, यानी ये पचास पॉइंट की रेंज है। इस पचास पॉइंट के रेंज में आप देख सकते हो किस तरीके से पैन आउट हो सकता है ये। और यहाँ पे आके अगर सपोर्ट लेके बुलिश प्रेशर कैंडल बनाएगा तो इसके हाई के ऊपर करेंगे बाय, छोटा सा सा प्यारा सा स्टॉप लॉस। पहला टारगेट जो रहेगा forty four thousand five hundred fifty, forty four thousand six hundred fifty, forty four thousand seven hundred fifty. इस तरीके से हम forty four thousand eight hundred तक के टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं, जो कि अभी अचीव नहीं हुए हैं। जैसे कि Nifty में अचीव हुए हैं लेकिन इधर नहीं हुए। लेकिन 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 forty four thousand three hundred seventy eight ये नीचे ब्रेक कर देता है और रिटेस्ट करता है तो हम यहाँ पे बेरिश होंगे, जो कि पॉसिबिलिटी ज़्यादा लग रही है। छोटा सा नन सा प्यारा सा स्टॉप लॉस रहेगा। पहला टारगेट जो रहेगा forty four thousand three hundred, दूसरा टारगेट forty four thousand two hundred, तीसरा टारगेट फोर्टी फोर थाउजेंड का रहेगा। इस तरीके से चार सौ पाँच सौ पॉइंट का फॉल यहाँ पे देखने को मिल सकता है। उस हिसाब से यहाँ पे हमें प्लान करना पड़ेगा। अगर हम देखेंगे Finnifty का, तो Finnifty में यहाँ पे साइडवेज टू वेरी बुलिश है, तो यहाँ पे अगर देखने की कोशिश करेंगे वो सेम हाल Bank Nifty का है वैसे ही Finnifty का है। अगर ये 19,896 इसके ऊपर ले सकते हो आप रिस्क बाइंग की, और ये फिर 230 यानी लगभग आपको ढाई सौ तीन सौ पॉइंट की रैली इसमें देखने को मिल सकती है। छोटे टाइम फ्रेम में इसको और बारीकी से देखने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे हमें जो जोन निकल के आ रहा है तो ये जो ये 19,800 के ऊपर क्लोज हो जाता है तो यहाँ पे हमें एक ऊपर की तरफ अच्छी रैली मिलेगी। लेकिन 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 अगर ये नीचे की तरफ आ जाता है और ये जो जोन है 19,774 से लेकर 19,751, इस जोन में बुलिश प्रेशर का कैंडल बनता है, उसके आगे के ऊपर करेंगे बाय, छोटा सा सा प्यारा स्टॉप लॉस। पहला टारगेट जो रहेगा 19,800 का, दूसरा टारगेट जो रहेगा 19,850 का, तीसरा टारगेट जो रहेगा 19,900 का। इस तरीके से हमें ये लेवल्स मिल सकते हैं जो कि अचीव नहीं हुए। लेकिन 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 यहाँ पे अगर 19,750 अगर नीचे की तरफ ब्रेक होके यहाँ पे रिवर्स करता है और यहाँ पे बेरिश प्रेशर कैंडल बनाता है तो इसके यहाँ लो के नीचे करेंगे सेल, छोटा सा सा प्यारा सा स्टॉप लॉस। पहला टारगेट जो रहेगा 19,700, 19,650, 19,600 इस तरीके के टारगेट आ सकते हैं। तो आपको वो दोनों तरफ का ध्यान रखना है। और यहाँ पे बेरिशनेस ज़्यादा छाने के ज़्यादा चांसेस है। यहाँ पे अगर हम और बारीकी से देखने की कोशिश करेंगे इंटरनेशनल मार्केट को, मिड मिड कैप और स्मॉल कैप यहाँ पे एक रैली के बाद आज ज़रा ठंडी कैंडल है, उतना रैली नहीं है। और यहाँ पे इंडिया विक्स भी यहाँ पे साइडवेज टू बेरिश ही है। इस जोन के डब्बा के ऊपर भी नहीं जा रहा है और नीचे भी नहीं जा रहा है, तो इसी जोन में ये अटका हुआ है इंडिया विक्स। ये किधर तो ब्रेक होना चाहिए तो ही मज़ा आएगा। और एस जी एक्स जो गिफ्ट Nifty है, एस जी एक्स ही आता है यार अब <laughs> बीच में। गिफ्ट Nifty है जो साइडवेज दिखा रही है। डीजेआई का फ्यूचर 200 पॉइंट, ओ शिट, सो यहाँ पे इसीलिए निगेटिव हो सकता है। तो यहाँ पे ये बेरिश प्रेशर भी दिखा रहा है, तो देखते हैं क्या होता है। ये 200 पॉइंट का फॉल यहाँ पे दिखा रहा है। डीजेआई का फ्यूचर और डीजेआई भी यहाँ पे फॉल दिखा रहा है। नैस्डैक यहाँ पे सवा सौ पॉइंट की नीचे की तरफ डाउन रैली दिखा रहा है और एस एन पी फाइव हंड्रेड भी लगभग eighty two point eight two percent गिर चुका है। तो ये सारे निगेटिव साइंस दिख रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पे बेरिश मूड हमारा ज़्यादा है कल के लिए। और यूएस ऑयल को भी हम देखने की कोशिश करेंगे तो यूएस ऑयल में भी साइडवेज टू बेरिश, क्योंकि ये रिटेस्ट के लिए आ सकता है, बहुत बड़ा ब्रेकआउट किया है। और ये अगर ऊपर की तरफ जाता है कंसिस्टेंटली तो ये इंडियन इकोनॉमी के लिए खतरा है, अपने घरों पे खतरा है। और क्रूड ऑयल का यहाँ पे हमें देख रहे हैं। यूएसडी आईएनआर, यूएसडी आईएनआर के जो मैं लफड़ा सिखाने वाला था आपको, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। और बिल्कुल ये देखिए, ये ट्रायंगल बना था, ऊपर की तरफ ब्रेक हुआ और ये जो ब्रेक होके जो रिटेस्ट हुआ है एग्जैक्ट जीजेड में आया है, राइट। ये जीजेड का कंसेप्ट किस किस को समझ में आया, पैर ऊपर हाथ ऊपर करिए। और बाकी लोग यहाँ पे इसके ऊपर मैंने वीडियो भी डाला है। मनी मेकिंग मशीन वालों को तो एग्जैक्ट सब कुछ पता है, लेकिन बाकी किन लोगों को क्या पता चला है वो भी आप बता सकते हो। तो ये वन टू थ्री फोर फाइव ये वेव वन हो गई और ये वेव टू और ये एग्जैक्ट जीजेड से। और हमने यहाँ पे बोला था, राज आपको खोला था, इधर से ट्रिपल थर्ड वेव शुरू हो जाएगी और वो शुरू हो चुकी है। अ, लेकिन यहाँ पे ये जो यूएसडी आईएनआर यहाँ पे बूम करेगा तो हमारा मार्केट डूम करेगा। ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, हमारे मार्केट के लिए अच्छा नहीं है। सोना भी यहाँ पे, सोना चांदी भी यहाँ पे टपक रहे हैं नीचे की तरफ। तो यहाँ पे सिल्वर का अगर देखेंगे तो लगभग ओ शिट जितना गया था ऊपर सपोर्ट लेके उतना यहाँ पे रिवर्स आ रहा है सपोर्ट पे। बिटकॉइन गिर रहा है, इथेरियम तो हमने ऑलरेडी बोला था, राज आपको खोला था, ये बेरिश साइडवेज टू बेरिश है। नेचुरल गैस रुकने का नाम नहीं ले रहा है नीचे की तरफ और इसने ब्रेक डाउन किया है। ने कई तो कई रिकॉर्ड हमेशा ब्रेक करता है, लेकिन अभी भी वो भी बेरिश होने के चांसेस दिखा रहा है। डैक्स, बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे निगेटिव दिखा रही है। गोल्ड का भी यहाँ पे निगेटिव सिनेरियो है। तो ये सारी चीज़ें हैं, उस हिसाब से हमें काम करना पड़ेगा। और यहाँ पे टेलीग्राम चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। हमारे रिपोर्ट्स अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो आपके व्हाट्सएप ग्रुप पे, टेलीग्राम चैनल पे, जिधर जिधर आपके सोशल मीडिया पे टैग कर सकते हो। तो मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। और बिल्कुल प्रॉफिटेबल होने के लिए अगर ऑप्शन में लॉसेस हो रहे हैं तो स्टॉक कमांडो को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो, फ्री है ए से लेकर जेड तक। और वहाँ पे आपको प्रॉफिटेबल थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे तो हंड्रेड परसेंट प्रॉफिटेबल हो सकते हो। और मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं तो सदा आपके साथ रहती ही है। Bye bye for now.